आज हम सीफूड की रेसिपी कवा करेंगे फिश पिरियानी मैंने इसके लिए पापलिट फिश लिए आपको यह और फिश पी यूज कर सकते हो मैंने आदा टीस्पून नमक एक टीस्पून हल्दी और आदा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लगा के आदे घंटे के लिए र पाड़ा की च्वा बटा वाल नमक दाल दे और चावल को मैंने अलरेडी भीगोके रखा था तो इसमें चावल डाल दे इसको मसाला लगा कि 20 मिन ठोक है, इसमें मैंने थोड़े कड़ी पता डाला है और इसे शेलो फ्राइ कर लेंगे, दोनों साइड इसके अच्छे से पकाना है जब तक इस पे एक गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता और फिर इसे हम साइड में रख देंगे मैंने 8 मचली ली थी, सबी को इसी तरह फ्राइ कर लेना है और इनका जो बचावा मसाला है, वो मैंने एक फ्राइ पैन में डाला है आधा कप मैंने पानी लिया है, और इसे मैंने 1 टेबल स्पून ओईल लिया था और 3 टमाटर मैंने बारी कट करके डाले इसमें और यह बिरिस्ता कीवी तीन प्यास को मैंने डाला है एक टेबल स्पून मैंने लसनत रखा पेस डाला है इसे साथ से आट मिनिट अच्छे से पकाए जब तक टमाटर गल ना जाए टमाटर पुरी तरीके से गल गए है अब इसे हम मसाले डालेंगे मैंने एक टेबल स्पून मिक्स मसाला लिया है एक टी स्पून हल्दी लिया है और एक टी स्पून मैंने जीरा पाउडर लिया है अगर आपके पास मिक्स मसाला ना हो तो आप टेबल स्पून लाल मर्च पाउडर दाल दे और एक टेबल स्पून धनिया पाउडर दल दे बिटिस्था का बचावा दो टेबल स्पून ओल ता वो मैंने दल दिया इसके अंदर किके स्टार्टिंगे मैंने सिर्व एक टेबल स्पून ओली यूज़ किया था मसाले के लिए और स्वाधवनु सा नमक दल धे साथ मिक्स कर ले, अब मैंने इसमें खड़े मसाले डाले, स्टार, जावे, तरी, डालचीनी, लॉंग और काली मिर्च, इसे हम 5-6 मिनिट और पकाएंगे, इसका और जब अब सेपरेट हो जाएगा तो हम फिश के पीस दाल देंगे, और सिर्फ 2 मिनिट के लिए इसको पकाए तरी मिनिया डाले, तीन से चार मिनिट पकने के बाद हमारा मसाला अच्छे से थिक हो गया है, अब मैं फिलिम बन कर दूंगे, हमारे चावल भी रेडी हो गए, मैंने भी रिस्ता डाल दिया है, और फिर फिश का जो मसाला है, वो मैं दाल रही हूं, फिश के साथ, थोड़ फिश पिरियानी अपने घर में जरूर ट्राइ करें, अगर पापलिट मच्छी नहीं मिल रही है, तो आप कोई दूसरी मच्छी के साथ भी ट्राइ कर सकते हैं, वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, अला आफिर।